गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को पीरियडिक टेस्ट टू का व्याकरण का दूसरा चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि है हमारा Vakya bichar. तो पहले पढ़ेंगे हम लोग वाक्य किसे कहते हैं और वाक्य के कितने भेद हैं। उत्तर है भाव और विचारों को प्रकट करने वाले व्यवस्थित शब्द समूह को वाक्य कहते हैं। मतलब कोई भी वाक्य में भाव और विचारों का होना ज़रूरी होता है, तभी वह वाक्य कहलाता है। वाक्य के अंग, वाक्य के अंग हैं, रचना की दृष्टि से वाक्य के दो अंग होते हैं, पहला उद्देश्य और दूसरा विधेय। उद्देश्य, वाक्य में जिसके विषय में बताया जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे दादी जी पढ़ा रही हैं, मतलब वाक्य में हमेशा जिसके विषय में हम लोग बातें करते हैं, जिसके विषय में हम लोग बताते हैं या लिखते हैं, वो हो जाता है हमारा उद्देश्य। जैसे दादी जी क्या कर रही हैं, पढ़ा रही हैं। उसी प्रकार दूसरा है विधेय। वाक्य में उद्देश्य के विषय में जो कुछ बताया जाता है उसे विधेय कहते हैं। यहाँ है वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो बताया जा रहा है या उसके विषय में जो कुछ भी बताया जाता है वो हो जाता है हमारा विधेय। जैसे कुत्ता भौंक रहा है, तो कुत्ता क्या कर रहा है, भौंक रहा है। अभी हम लोग एक उदाहरण देखेंगे। उदाहरण है उद्देश्य और विधेय। तो उदाहरण यहाँ पर दिया हुआ है, निर्धन बालिका भूख से व्याकुल है। तो निर्धन बालिका आपका उद्देश्य हो जाएगा और भूख से व्याकुल है विधेय। ठीक इसी प्रकार हम कल नागपुर जाएंगे, हम उद्देश्य और कल नागपुर जाएंगे विधेय। कल्पना चावला उद्देश्य हो गया, अंतरिक्ष यात्रा पर गई थी, ये हमारा विधेय हो गया। ठीक है बच्चों, अब हम लोग पढ़ेंगे वाक्य के भेद। तो वाक्य के कितने भेद होते हैं? वाक्य के भेदों के दो आधार होते हैं। पहला है अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद। पहला है विधानवाचक वाक्य, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं असर्टिव। ऐसे वाक्य जिनसे किसी बात या कार्य के सामान्य रूप से होने का पता चलता है उन्हें विधानवाचक वाक्य कहते हैं। मतलब कोई भी वाक्य में कोई भी बात हो या क्रिया हो जो सामान्य रूप हो जिसका, वो हो जाता है हमारा विधानवाचक। जैसे हरिद्वार में गंगा बहती है, तो हरिद्वार में गंगा ही बहती है, ये एकदम सामान्य बात है, इसलिए इसे बोलते हैं हम विधानवाचक वाक्य। दूसरा है निषेधवाचक वाक्य, नेगेटिव।
ऐसे वाक्य जिनसे किसी कार्य के न होने का भाव होता है, उन्हें निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। मतलब कोई भी वाक्य में कोई भी कार्य ना हो, ना होने का भाव पता चले, कोई भी काम अधूरा या नहीं हो रहा है उसका पता चले तो वो होता है हमारा निषेधवाचक वाक्य। जैसे हम रात को खाना नहीं खाएंगे। तीसरा है विस्मयवाचक वाक्य, एक्सक्लेमेटरी। ऐसे वाक्य जिनसे विस्मय, हर्ष, शोक, भय, घृणा, क्रोध आदि भाव प्रकट होते हैं, उन्हें विस्मयवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे वाह क्या सुंदर फूल हैं। मतलब विस्मयवाचक में क्या होता है, हम अपने मन के दुख, दर्द, हर्ष, उल्लास, भय, घृणा, क्रोध, इन सबको जब, इन सब का भाव जब हम प्रकट करते हैं वो होता है हमारा विस्मयवाचक वाक्य। चौथा है संदेहवाचक वाक्य, यानी कि डाउटफुल। ऐसे वाक्य जिनसे कार्य के होने न होने के प्रति संदेह या संभावना प्रकट होती है, उन्हें संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। मतलब इस वाक्य में कोई भी कार्य के होने ना होने के बारे में पता चल रहा है, मतलब संदेह है जो वो काम कार्य होगा या नहीं। जैसे शायद अब सर्दी कम हो जाए, शायद कम हो जाए या नहीं भी हो सकती है, तो इस तरह के वाक्य हो जाते हैं हमारे संदेहवाचक वाक्य। पांचवा है आज्ञावाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जिनसे आज्ञा, प्रार्थना, अनुमति, निवेदन, आदेश आदि का पता चलता है, उन्हें आज्ञावाचक या विधिवाचक वाक्य कहते हैं। मतलब यहाँ इस वा, इस वाक्य में क्या होता है, आज्ञा देना या किसी से प्रार्थना करना या किसी से अनुमति लेना या निवेदन करना, आदेश देना, इस तरह के अगर वाक्य हों तो वो होता है आपका आज्ञावाचक वाक्य। जैसे जाओ जाकर पानी भर लाओ, इस तरह के वाक्य आज्ञावाचक वाक्य होते हैं। छः नंबर है संकेतवाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जिनसे किसी न किसी शर्त के आधार पर क्रिया के करने या होने का पता चलता है, उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। ऐसे वाक्यों में यदि अगर जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे यदि कहोगे तो चलूँगी, ये इसमें होता है क्या, कोई भी कार्य एक शर्त पर होता है, वो हो जाता है हमारा हमारा संकेतवाचक वाक्य। ठीक है बच्चों। सातवां है इच्छावाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जिनसे इच्छा या कामना प्रकट करने के भाव का पता चलता है, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे काश भैया की भैया को राखी बांध पाती, इस तरह के सब अगर वाक्य मिले तो वो होते हैं इच्छावाचक वाक्य। आठवां है प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों द्वारा प्रसन्न प्रश्न करने का भाव प्रकट होता है उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे सॉरी, ऐसे वाक्य में क्या, क्यों, किसे, किसको, कब, कहाँ, कैसे आदि शब्द प्रयुक्त होते हैं। जैसे आपके विद्यालय में वार्षिक समारोह कब होगा? तो प्रश्न वाक्य वाचक वाक्य क्या होता है? जहाँ प्रश्न करने का भाव हो। अभी हम लोग पढ़ेंगे ख नंबर, रचना के आधार पर वाक्य के भेद। तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं, सरल वाक्य, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। पहला है सरल वाक्य। जिन वाक्यों में एक ही क्रिया होती है उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। मतलब कोई भी वाक्य में सिर्फ एक ही क्रिया हो, जैसे अध्यापिका पढ़ा रही है तो यहाँ पे अध्यापिका एक ही काम कर रही है पढ़ाने का, तो ये हो जाता है हमारा सरल वाक्य। दूसरा है संयुक्त वाक्य। जिन वाक्यों के सभी उपवाक्य समान स्तर के होते हैं उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। मतलब जो वाक्य में सभी वाक्य उपवाक्य एक समान स्तर के हो, हो जैसे खाना बनेगा तो हम सब खाएंगे, यहाँ एक ही वाक्य को दिया गया है, खान खाना बनेगा तभी सब खा पाएंगे। उसी तरह तीन नंबर है आपका मिश्र वाक्य। ऐसा वाक्य जिसमें एक प्रधान उपवाक्य और दूसरा आश्रित उपवाक्य होता है उसे वह मिश्र वाक्य कहलाता है। जैसे दादी जी ने बताया कि वे कंप्यूटर पर काम कर रही थी, या अध्यापिका ने पूछा कि कविता कौन सुनाएगा। तो मिश्र वाक्य वो होता है जहाँ उपवाक्य और आश्रित वाक्य दोनों ही एक स्तर पर हो। जैसे कि यहाँ दिया हुआ है दादी जी ने बताया, ये हो जाएगा आपका प्रधान उपवाक्य, और वे कंप्यूटर पर काम कर रही थी, ये हो जाएगा आपका आश्रित उपवाक्य। या अध्यापिका ने पूछा, ये आपका हो जाएगा प्रधान उपवाक्य, और कविता कौन सुनाएगा, ये हो जाएगा आपका आश्रित उपवाक्य। तो यहाँ पे की जोड़ने से बन जाता है मिश्र वाक्य। अभी हम लोग बच्चों अभ्यास करेंगे। आप लोग अपने अपने घरों में ये अभ्यास कॉपियों में करेंगे। पहला प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्य के आगे अर्थ के आधार पर उनके भेदों के नाम लिखिए। पहला है, काश पापा जी यहाँ होते, शायद मनोहर मान जाए, यदि समय होता तो तुमसे मिलने अवश्य आता, न जाने बस मसूरी कब पहुँचेगी, तुम इसी समय काम पर पहुँचो। तो इनको आप सॉल्व करके कॉपी में लिखोगे। दूसरा है, रचना के आधार पर वाक्य भेदों के नाम लिखिए। पहला, मेघा ने गीत गाया और नेहा ने नृत्य किया। बच्ची का हाथ पकड़ लो ताकि वह गिर न जाए। सर्वेश, रमेश और दिनेश पढ़ रहे हैं। पिताजी ने बताया कि वे आज दिल्ली जाएंगे। अरुणा की बातें सुनी और आंखें भर आई।
तो ये भी आप लोग खुद ब खुद घर में करेंगे। तीसरा है अर्थ के आधार पर कौन, अर्थ के आधार पर और वाक्य के आधार पर सही भेद चुनिए। क्या आप लखनऊ जाएंगे? प्रश्नवाचक वाक्य, विधानवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, इन चारों में जो सही है वो आप लोग चुनकर लिख लेंगे। दूसरा, शाबाश, इसी प्रकार माता पिता का नाम रोशन करते रहो। क नंबर इच्छावाचक वाक्य, ख नंबर विस्मयवाचक वाक्य, ग नंबर आज्ञावाचक वाक्य और घ नंबर संकेतवाचक वाक्य। तो यहाँ से जो सही है वो आप लोग चुनकर लिखोगे। तीसरा है, सुबह होने पर पक्षी चहचहाने लगे। निषेधवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य, विधानवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, जो सही है वो आप लोग लिख लोगे। वह बाजार गया है पर अभी तक आया नहीं है। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, जो सही है वो आप लोग लिखोगे। मैं पुस्तकालय गया और पुस्तकें लेकर आ गया, कौन सा वाक्य होगा? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य, वो आप लोग लिखोगे कॉपी में। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you.